हेलो दोस्तों नमस्कार मैं चल में स्वाकत है मैं आज फिसे एक नए वीडियो लिखाए हूँ जो कियों का दोपाहिंतरी जाता है उसका बोड है अगर कुछ यह पार सचोड देंगे ठीक है ना जैसे कि पकण लिए यह टीक है अट तर बारा ती और कुछ एक-डो पार साकर छोड देंगे तो बोट दोनों सेमी है ठीक है तो हम आज इससे ही पूरा समझ लेंगे कि किससे क्या सब्सक्राइब नहीं कि चैनल को पहले सब्सक्राइब कर लिए तो चलिए शूरू करते हैं और एक बात अगर आप लोग अभी तक मेरे आपकी लोग के लिए बनाए हो मैंने एक वेबसेट बनाए www.electricallearner.com तो आप लोग अभी तक बीजिट नहीं के में साइट में तो साइट में जाके बीजिट कर सकते हैं उसमें बहुत आर्टिकल में पपलीश करता हो और बहुत प्रोड़क्ट के बारे में भी में बताता रहता हो तो चलिए शूरू करते हैं तो इससे पहले हम पहले से होता ही प्रोड़लम होगा इतना में देखेंगे में समया में जांग भी empl sätt कर में नहीं हुरा है तो हम इसमें देक्षिन डेखेंगे लदाता हो है निस постоянно मेंस का रिलेटेट का प्रोब्लेम में होगा ठीक है यह वाला जो सेक्षिन है यह मेंस इधर भी आएगा ठीक है यह जो है इसकी इधर तक भी पूरा मेंस आएगा ठीक है यह पूरा सेक्षिन मेंस के जो भी प्रोब्लेम होगा हम इधर तक ही देखेंगे और अगर चेंज अगर आपको 2K बी तो आपके पास deficit bek.88,12 लागा होगा ऐ तो एक बाँ वार्य की टीकह रहेगा ड़ाघर नहीं होगा तो यह इसके एड़्ेस्ट करनेका pal Earnest Primary और जो की microcontroller में ज्यादा जाएगा तो microcontroller का जो power supply यह इधर से जाएगा तो microcontroller के यह एक दो resistance एक डायोड ठीक है यह सब में यह इसका microcontroller का है तो अगर microcontroller कुछ problem होगा on नहीं हो रहा है microcontroller में microcontroller on नहीं हो रहा है तो हम इसमें देखेंगे बोल्टिज जादा आ रहा है जिसके करन microcontroller बार बार ऊट जा रहा है तो इसमें हम देखेंगे अगर overload charging के related कुछ प्रोबलेम आ रहा है इस overload हो रहा है charging का ampere जादा आ रहा है तो हम यह वाला में देखेंगे LM358 ठीक है इसका और इसका को charging बाज़वर जो भी resistance है यह सब देख ओर फ्ट का है जोकी पुरा इस चार्बार को ड्राइब करता है यह इसके इनपूट है तो चलिए शुरू करते हैं अभीना तो अभी पुख़कलिए इनवर्ट में पास आया थिके मैंने इसको बैटरी से से कनेकежду किये है बढ़ कुछ भी नहीं शो हो रहा है ठीके कुछ भी नहीं शो हो रहा है बैटरी से कनेक्ट करें जासे हम बैटरी ना स्पार का रहा है ना कुछ होरा है तो इस केसं में हम तो पहले 呢гов फ्यूच से बात से ญमी पक देंगे और positive steel इधर ही देखेंगे फिर चेक करेंगे बारा बोल्ट आ रहा है कि नहीं तो अगर fuse के बाद से बारा बोल्ट नहीं आ रहा है तो fuse change कर दीजे fuse check कर लेजे, checker के change कर दीजे अपका inverter on होने का chances से फिर बाद में अगर फिर भी नहीं आ रहा है फिर भी means इधर बारा बोल्ट आ रहा है लेकिन फिर भी inverter on नहीं हो रहा है तब हम यह जो shunt लगा है ठीक है, shunt के इस पर से negative लेंगे positive steel इधर ही दखेंगे फिर देखेंगे बारा बोल्ट आ रहा है गी नहीं अगर बारा बोल्ट नहीं आ रहा है तो shunt देखेंगे, मेरा इधर shunt मेरा खराबता इस case में ठीक है, shunt resistance खराबता यही आमारा overload overload दिखाता है ठीक है, जिसको आप उखार के wire मत लगा देना फिर बाद में हमारा emitter काम नहीं करेगा पर आपर से, ठीक है, तो यह shunt को देखेंगे, यह से soldering कर लीजिए, ठीक है, shunt को check देखेंगे, इसको soldering कीजिए, तो shunt के बाद में भी हमारा 12 बोल्ट मील रहा है और 24 बोल्ट सिस्टम में 24 बोल्ट मील रहा है, फिर भी हमारा system on नहीं हो रहा है, तब हम क्या करेंगे, इधर आएंगे, आके देखेंगे LM317 को, ठीक है, यह है LM317, तो LM317 का जो input है, input में हम check के रहेंगे कि 12 बोल्ट आ रहा है कि नहीं, ठीक है, और अगर 24 बोल्ट का सिस्टम में 24 बोल्ट सीन नहीं होगा, यह खाली रहेगा, पूरा 12 बोलट आ जायगा इधर से 12 बोलट अगर 12 बोल नहीं आया तो आप पहले ट्रेक कर सकते हैं कि इधर से आपको problem हो रहा है ठीक है, चेक करके fit कर सकते हैं यह सब्सक्राइब इसमें इधर 12 बोलट आना है, इधर किसेट करना परेगा तो इसमे इसमे चैनली के लिए आप देखिए मैं आपको दिखाता हूं तो यह हमारा LM317 का इंपुट है यह आउट्पूट है सेंटर वाला और यह एडजेस्ट पीन है तो आप LM317 का जो फिर्स्ट पीन है यह इसमें से अडजेस्ट कर सकते हैं कि कितना वोल्ट आपको होना है यह आप इदर फक रहेंगे पहले आपको नेगिटिव रख लिजे इदर आपको जो मल्टिमीटर में नीचे रखते हो बोट को फो मल्टिमीटर नेगिटिव रख लिजे आर जो LM317 इसका सेंटर पीन में पॉजिटिव रखी है रखने के बाद चेक किजिए कि इसमें 4.9 बोल्ट आ रहा है नहीं कि 5 अब फाइक नहीं आ रहा है तो अब LM317 चेंज कीजिए और नहीं तो यह अब रिजिस्टेंस चेंज कीजिए ठीक है लम317 डियोड है रिजिस्टेंस है यह सब चेकर चेंज का धगते इसको क्या बदाना इसको तो सब को ही मालूम है ठीक है इसमें इतना प्रॉब्लम नही सब्सक्राइब होगा है आप वार्ण सहले हो ज sau कि फ्रॉब्लम नहायाह ठीक है रही है तो इसको भी खशा crush को गाल में इर भी ख़राओ यूफॉर का हमारा जो लेफट से से एक गिंती शुरू होता है इस कॉटल माइक्रो कॉंट्रोल को जो डॉट है है यह से एक सुरू हो जाता है। पाइच चार पाच चे साथ नो दस फिर बाद में इधर दस खतम होगा खतम होने के बाद इधर से 11 शुर होगा आपोसिट से 10 का आपोसिट से 11 शुर होगा इधर 20 पिन का है तो माइक्रो कोंट्रोलर का पीन भी हम समझ के कौन सा पीन कैसे होता है को हमारा प्रोड है मैं की फिरन माइकरो ये रसे साथ जाएगा most होता है क्योंकि माइक्ट्रोंटर में व्हां ऐड़ होता है जादा मठइलएगा 5.2 volt से उपर 1 volt से उपर जैसी जाएगा microcontroller खराब हो जाएगा हमारा तो 4.9 volt यह अब set करके रखीए तो अब से best ही है ना तो कम ना तो जादा तो इधर आपको 4.9 volt आना चाहिए 4.9 volt तीन नमबर जो है यह VCC है microcontroller का जो कि microcontroller को on होने के लिए 4.9 volt चाहिए अगर इधर 4.9 volt नहीं आएगा microcontroller on नहीं होगा और फिर बाद में जो चान नमबर पीने है यह हमारा ground है ठीक है तो एक बाद ग्राउंड भी आप चेक कर लेजे इधर आप multimeter को continuity में रखेंगे नहीं भी रखेंगे continuity में रखेंगे इधर एक बार रखाएंगे multimeter का probe और एक probe negative पे रखेंगे तो आपको beep sound देगा यह से नहीं करेंगे multimeter का positive probe इधर रखेंगे negative probe चान नमबर पे रखेंगे तो आपको voltage दिखाएगा ठीक है डाइरेक्ट 12 volt डिखाएगा अगर नहीं दिखा रहा है तो आप इसका ground का लेजिए कोई वहर से track चुट गया हो चेक कीजिए नहीं मिल रहा है तो आप स्विच के पास आजएगे स्विच चेपाच यह आप देखिए यह जो पहला वाला पी नहीं है एक डो तीन ठीक है तो आपको मालूम होगा स्विच का पहला वाला पीन है इसमें अपको 4.9 ५ मिलता है जो center भाला बीच भाला प्यांट है यह आपको पीन नमबर 6 में लोकी R 17 से होके जाएगा 2.2K का resistance तो R 17 हमको ढूनना परेगा भई तो भई देशें ये है R 17 ठीके तो R 17 से फोकस भी नहीं हो रहा है इसी टम में फोकस नहीं होगा तो R 17 से होके ये P number 6 नहीं जाएगा ये P number 6 है तो अब switch जैसी on करेंगे अब दोनों को जैसी short करेंगे पर ये ground के साथ नहीं लगना ये वाला जो last वाला ही ये ground है ठीके देखी ये इतना पर इसमें साथ ये लगा है तो ground के साथ अगर आपका 4 volt लग जाएगा तो अब अब अगर short कीजिए नहीं तो लगा ये लगाने के बाद आप देखें switch जैसे on करेंगे इधर आपको voltage आएगा ठीके कितना 4.9 volt आएगा तो अगर 4.9 volt नहीं आ रहा है इधर आपको तो अब ये change कर दीजे ये जो आपको 2.2 का resistance तो इसको मेंज चेंज ओबर नहीं हो रहा है हमारा तो मेंज चेंज ओबर नहीं हो रहा है पहले तो हम देखेंगे ये 808 transformer को इसको हम पहले देखेंगे कि इसमें से voltage निकल रहा है कि नहीं AC voltage निकलेगा जो कि इधर दीखें तीन है इधर है और यह ग्राउन्ड है तो इसमें यह देखे डायोड देखे यह आपको दो डायोड का positive बला point है इधर से दिखाता हूं मैं आपको इधर नहीं आ रहा है तो अब इधर voltage चेक केज़ें तहले आ रहा हैगी नहीं AC voltage डायोड का इधर आप 20 बला में ground रखिए व्योंकि ground पर रखिए तो पूछ वोल्टेज मिलेगा तो वोल्टेज में आपको मिलेगा ठीक वो आपको पहले चेक किजिए अगर नहीं आ रहा तो टायोट चेंज कीजिए चेंज किनने बाद आपको आज आना चाहिए अब इधर से जैसे आएगा यह आपको हैगा इसमें, यह आपका main sensing का जो voltage है, इसके range को change करता है, कितने low, कितना high आपको रखना है, तो अगर नहीं आ रहा है, तो इसको भी आप change करके check कर सकते हैं, गर में इसको इधर voltage आ रहा है, फिर भी नहीं हो आ रहा है, main change जब और नहीं हो रहा है, तो अब इसको change जो की आपको 4.6 wages 833 भालल रेशिस्टेंश के चेक कर सकते हैं आप इसके साथ यह Vaasומil max पर्ल स्वीचका जिसका लोकेशन सी 16 तीक है और इसके थूल नमबर 18 में आपको बॉल्टेज आएगा 3.8 वोल्ट में सेंसिंग क्या तो हमारा माइक्रो कॉंटॉलर का फोकस भी नहीं हो राया कि हम चेक करेंगे इसको चेक करेंगे इसको टांस्वों के चर्क करेंगे दो डायोड चेक करेंगे यह वेरिवल रिजिस्टेंस चेक करेंगे यह 833 चेक करेंगे कैपासीडर चेक करेंगे अब माइक्रो का पीन नमबर 18 में हमारा यह वोल्टेज आएगा तो इसका पूरा डायग्राम में www.electrlern.com के उपर मैं अपलोड कर लूँगा ठीक है मैं अपलोड कर दोंगा स्वरी तो आप लोग अगर विजिट नहीं किये चेक कर लिए हाँ शायद अभी अपलोड नहीं कर सकता हूं में आप जब देख रहे है बट यह वीडियो अपलोड हने का दो दिन चार दिन बाद मैं जरूर इसको अपलोड कर लोगा तो आप में हमने देख लिया में संशिंग के भी देख लियार कींद बेख लिया हो अगर इनन्वेटर का जो अजनल चाहिए मैंगर पीन नंशे संशिंग के हमारा पुरा ड्रांड है तो चरिए अप चलते है नेक्स्ट विडियो में जो की हम रिले और वागिरत बाकिरकों हम देखेंगे जली मिलता नेक्स वीडियो में